Hey everyone, welcome back. मैं आज आपके साथ कुछ ऐसे आइडिया शेयर कर रही हूँ जिनको आप ना कि Diwali पे या कोई और कोई फेस्टिवल या फिर आप चाहो तो नॉर्मली ही अपने घर को पूजा वाली जगह पर आप इनको decor कर सकते हो। तो कुछ ऐसे आइडियाज़ मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ जिनको आप अलग-अलग तरीके से यूज़ करके आप इनका पैटर्न सिर्फ चेंज करके इनको अलग-अलग वे में बना सकते हो। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर देखिए ये कुछ पॉम-पॉम लिए हैं। मैंने ये पॉम-पॉम रेडीमेड ही मंगाए हैं मीशो से। आप यहाँ पर चाहो तो कोई भी अगर घर पे बनाना चाहो तो बना सकते हो, अगर आपको नहीं बनाना आता तो आप मुझे कमेंट कर देना, मैं आपको ज़रूर इस नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ वुलन से यहाँ पर पम पम कैसे बनाते हैं वो आइडिया ज़रूर शेयर करूँगी। और कुछ मैंने यहाँ पर ये गोल्डन मोती लिए थे, इसका मैंने आपको बताया था कि मैंने यहाँ पर गोल्डन मोती मैंने मंगवाए थे, तब आपके साथ ये वाला आइडिया मैंने शेयर भी किया था। तो यहाँ पर देखिए मैंने नीचे की तरफ एक बेल ले ली है और बेल लगाने के बाद इसमें आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी सीक्वेंस ले लीजिए। जो मैं सीक्वेंस ले रही हूँ, थ्री गोल्डन मोती लेने हैं और उसके बाद एक कोई भी कलर का पम पम ले लेना है। आप चाहो तो इसकी सीक्वेंस कुछ भी चेंज कर सकते हो, ज़्यादा पम पम ज़्यादा मोती, आप अपने अकॉर्डिंग जो सीक्वेंस है वो कर सकते हो। मैं आपको सारी सीक्वेंस के जो डिज़ाइन है मैं आपके साथ उन फोटो को शेयर करूँगी, तो आप उनमें से भी चाहो डिज़ाइन देख सकते हो, वरना आप यहाँ पर सेम डिज़ाइन अगर बनाना चाहो तो आप ये सेम डिज़ाइन भी बना सकते हो। तो मैंने यहाँ पर जितनी आपको लंबी बनानी है उसके अकॉर्डिंग आप एक कोई धागा ले लीजिए। मैंने मोटे वाला धागा लिया ताकि जिससे जो मैं सीक्वेंस वाली लड़ बना रही हूँ ये बिल्कुल भी टूटे ना और काफ़ी मेरी मजबूत बने। तो आप अगर आपके पास थ्रेड वाला रील ले रहे हो तो आप यहाँ पर थ्रेड वाले लीर को चार से पाँच फोल्ड कर लीजिए, या फिर आप चाहो तो वुलन भी ले सकते हो। तो आप अपने अकॉर्डिंग जितनी आप लेयर बनाना चाहो उसकी धागे की उसके अकॉर्डिंग आप धागा ले लीजिए। और उसके बाद यहाँ पर पूरे को जितनी आपको लंबी बनानी थी उतनी लंबी बनाने के बाद नीचे की तरफ मैं एक बेल और लगा रही हूँ, क्योंकि ये पूरी एक लंबी बना रही हूँ तो दोनों साइड से मुझे इसके कॉर्नर्स रखने हैं। और अगर आप सिंगल सिंगल जैसे डोर हैंगिंग के लिए लगा रहे हो तो आप सिर्फ एक एक बेल लगा के ऊपर की साइड को रिंग लगा लीजिए हैंग करने के लिए। इसका जो अभी जो मैंने बनाया है इस सीक्वेंस, ये मैं आपको लास्ट में इसका जो फाइनल लुक है लास्ट में बताऊंगी। तो साथ साथ में देखिए मैंने उसके बाद एक बैंगल ली है और बैंगल लेने के बाद मैंने यहाँ पर इस लेस को इसके ऊपर कवर कर दूंगी। अगर आपके पास इस तरह की लेस नहीं है तो आप कोई भी थ्रेड या फिर वुलन ले सकते हो अपने कलर के अकॉर्डिंग। बस हमें इसको यहाँ पर जो हमने बैंगल ली है उस बैंगल को कवर कर देना है। आप मल्टी कलर के बना के इनको काफ़ी अच्छे तरीके से यूज़ में ले सकते हो। तो मेरे पास ये लेस है, मैंने लेस इसलिए यूज़ ली है क्योंकि एक तो ये काफ़ी अच्छा ही जल्दी से कवर हो जाता है और साथ साथ में यहाँ पर मेरे पास कलरफुल लेसेस पड़ी है तो मुझे वुलन लाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मेरे पास जो वुलन थी सिर्फ यहाँ पर ग्रीन और एक लाइट पिंक कलर की थी। तो मुझे यहाँ पर मल्टी कलर में बनाऊँगी तो एक बार मैंने यहाँ पर ग्रीन बना के ही बता रही हूँ आपको, ताकि मैं ग्रीन बना लूँ। साथ साथ में मेरी बेटी भी देखिए आपको अगर उसका दिख रहा होगा बीच बीच में से वो उठा रही है, क्योंकि जो मैंने एक लड़ बनाई थी अभी तो वो कह रही थी एक लड़ मैं बनाऊंगी अपना आप, तो वो अपना आप बना रही है अपने अकॉर्डिंग, इसमें से सामान ले लेके जिस तरीके से मैंने बनाई है बस उसी सीक्वेंस को देख देख के वो उसको बनाने की कोशिश कर रही है। तो मैंने कहा चलो ठीक है, एक मेरा काम हो जाएगा और वो उसको भी थोड़ा बहुत बनाना आ जाएगा, तो फिर वो साथ साथ में बना रही है। और यहाँ पर देखिए मैंने यहाँ पर पूरी चूड़ी के ऊपर इस तरीके की जो गोटा पत्ती लेस होती है उसको इस तरीके से अरेंज कर दूंगी। वन बाय वन अरेंज करते हुए पूरे मैं यहाँ पर इस जो बैंगल थी उस बैंगल को कवर कर देंगे। और उसके बाद वापस से सेम जो अभी मैंने सीक्वेंस जैसे बनाई थी उसी सीक्वेंस के अकॉर्डिंग ही मैं यहाँ पर उसमें तीन तीन मोती लिए थे, यहाँ पर मैं दो मोती और एक पम पम ले रही हूँ। और यहाँ पर बिल्कुल जितनी आपको लंबी लटकन चाहिए उसके अकॉर्डिंग आप इसको अरेंज कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर नीचे की तरफ पहले इसको अरेंज कर दूंगी, एक सेंटर के अंदर और दो साइड के अंदर। तो यहाँ पर देखिए तीन तीन मैंने यहाँ पर पम पम और उसके अकॉर्डिंग नीचे की तरफ एक बैल और गोल्डन मोती को अटैच कर रही हूँ। अब यहाँ पर इसमें अटैच करने के बाद इसमें नोट लगा दूंगी जिसके अच्छे से टाइट हो जाए। और इसी तरीके से एक लेफ्ट और एक राइट में दोनों तरफ यहाँ पर एक एक यहाँ पर इसकी सीक्वेंस की लड़ और अटैच कर दूंगी, जिससे जो नीचे का जो पोर्शन है उसकी जो लटकन है वो काफ़ी अच्छी लगे। तो मैं यहाँ पर जो पॉम में की जो सीक्वेंस ली है तीनों लड़ में मैंने सेम कलर की ली है। अगर आप चाहो तो यहाँ पर मल्टी कलर भी यूज़ कर सकते हो। उसके बाद ऊपर की तरफ थोड़ा हैंग करने के लिए मैं वैसे ही सीक्वेंस को अरेंज कर रही हूँ। आप यहाँ पर चाहो तो यहाँ पर इस सीक्वेंस में सिर्फ मोती की लड़ या सिर्फ ओनली पॉम की लड़ कैसे भी आप यूज़ कर सकते हो। आप यहाँ पर पॉम अगर यूज़ नहीं करना चाहते तो आप अगर जैसे आप चाहते हो कि मुझे ओरिजिनल flower या आर्टिफिशियल flower चाहिए आपको decoration में, तो आप यहाँ पर पॉम की जगह flower भी यूज़ कर सकते हो। अगर आप ओरिजिनल flower use करते हो तब भी अच्छे लगेंगे और आर्टिफिशियल यूज़ करोगे तब भी आपके अच्छे लगेंगे। तो मैं आपको flower की पॉम पॉम की सारी जितने भी सीक्वेंस वाले पैटर्न है मैं सभी आपको लास्ट में फ़ोटो शेयर करूंगी, आप देख लेना कि किस तरीके से आप इनको अरेंज कर सकते हो। तो देखिए मेरा जो फाइनल लुक इस लड़का था वो ये था, और साथ साथ में जो हमने बैंगल्स का बनाया था वो भी देखिए इसी तरीके से सेम पैटर्न का ही बनाया है, ताकि यहाँ पर जो मैं पूरी decoration करूँगी यहाँ पर बिल्कुल सेम हो जाए। तो देख सकते हैं कि यहाँ पर दोनों का पैटर्न सेम रखते हुए मैंने यहाँ पर इस तरीके से बैंगल वाले को decor इसको डेकोरेट कर लिया है। साथ साथ में हमारी जो लड़ थी वो भी बनके बिल्कुल रेडी हो गई है। तो देखिए आप चाहो तो अगर सेम कलर की यूज़ करना चाहो तो आप इस तरीके से सेम कलर की पूरे या फिर आप मल्टी कलर यूज़ भी कर सकते हो। तो ऐसे ही कुछ आइडियाज़ फ़ोटो के साथ है आप यहाँ पर शेयर कर सकते हो। और जो ये वाली फ़ोटो थी मैंने मीशो पर देखी थी, तो मैंने सोचा आपके साथ भी ये जो आइडिया है वो शेयर कर दूँ। तो अगर आपको मेरे आइडियाज़ अच्छे लगे हों तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और इसी तरीके से आइडियाज़ को देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, जिससे मेरे आने वाली जो भी नोटिफिकेशन होगी सबसे पहले आपके पास आ जाएगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।